Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications and this is absolutely free. माँ भगवती के योनी रूप का ये अनूठा मंदिर पूरे ब्रहमांड का केंद्रोबिंदु माना जाता है. मान्यता है कि राजा दक्ष ने एक यग्य के दौरान अपनी पुत्री सती के पती शंकर को अपमानित किया, जिससे सती ने दुखी होकर उसी यग्य में आत्म दहन कर लिया. जब भगवान शंकर ने सती की मृत देह को देखा, तो वो क्रोध से तिल मिला उठे, और अपनी पत्नी की मृत देह को उठा कर संगहारक नृत्य करने लगे. भगवान शिव के संगहारक रूप से सभी देवी देवता भयभीत हो उठे. शिव के क्रोध से समस्त ब्रहमांड को बचाने के लिए तब भगवान विश्णुन ने अपने सुदर्शन चक्र से एक-एक कर मां सती के अंगु को अलग कर दिया. माना जाता है कि इस दौरान सती के शरीर के बावन हिस्से अलग-अलग जगहों पर गिरे. इन ही अलग-अलग हिस्सों को आज देवी के बावन शक्ति पीठों के रूप में जाना जाता है. कहते हैं मा सती का योनी भाग कामाख्या में गिरा. इसलिए इसे कामाख्या मंदिर का नाम दिया गया कामाख्या मंदिर का महत्वपूर्ण हिस्सा है गर्भग्रिह जो जमीन से लगभग 20 फीट नीचे एक गुफा में स्थित है गर्भग्रिह में मां की कोई मूर्ती नहीं है बलकि यहां योनी के आकार का एक कुंड है जिसमें जल निकलता रहता है इस कुंड को योनी कुंड के नाम से जाना जाता है ये कुंड लाल कपड़े और फूलों से धका रहता है ये मंदिर कई बार तूटा और बना है जिसके चलते इस मंदिर की मूर्तिकला विभिन्न काल की विशिष्ट शैली को तरशाती है मंदिर के कुछ हिस्सों में की गई नकाशी, गुप्त काल और ओडीशी कला से प्रेरित है आखरी बार ये मंदिर सोलहवी शताब्दी में नश्ट किया गया था जिसे सत्रवी सदी में राजा नर नारायन ने फिर से निर्मित करवाया का माख्य मंदिर धार्मिक स्थल होने के साथ ही मूर्तिकला को देखने के शोकीन परियटोकों के लिए भी एक अच्छा भ्रहमन स्थल है